ये तस्फीरे देख रहे हैं आप ये वो गैंग्स्टर है जिन्होंने वर्चस्व के लिए सैक्रो जाने ली ये वो गैंग्स्टर है जिनके एक इशारे पर कई खूनी गैंग वार हुए सबने अपना पावर और कौन कितना बड़ा या यू कहें स्टाइलिश गुंड़ा है ये दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाहिर सी बात है सिद्धु मूसे वाला हत्याकान के बाद एक से एक गैंग और उनके बीट चल रही गैंग वार की कहानी सामने आ रही है ऐसे में क्राइम तक पर आज कहानी देश के ऐसे गैंग्स्टर्स की जिनके नाम से आज भी लोग खौफ खाते हैं सुखा कहलवाग गैंग एक वक्त ऐसा था जब खतरनाग गैंग्स्टर्स सुखा का खौफ पंजाब, हर्याना और राजिस्थान से लेकर पश्चिम बंगाल तक फैला हुआ था साल 2000 से 2015 तक सुखा का नाम साथ से भी जादा आपराधिक मामलों में आया इन मामलों में हत्या, डकैती, गैंग वार के साथ साथ कई गंभीर मामले भी शामिल थे इस गैंग्स्टर का निशाना आचूप था इसी वज़े से उसकी पहचान एक शाप शूटर के तौर पर थी 20 जनवरी 2015 को विक्की गोंडर गैंग के सदस्यों ने 28 साल के सुखा की पुलिस हिरासत में ही गोली मार कर हत्या कर ली थी इतना ही नहीं सुखा की हत्या के बाद उसके हत्यारे पुलिस के सामने ही बेख आफ नाशने लगे थे सिद्धु मुसेवाला की हत्ते के बाद लौरेंस बिशनोई को शायद ही कोई ऐसा हो जो ना जानता हो लौरेंस एक एक्स पुलिस कॉंस्टेबल का बेटा है जिस पर 30 से भी जादा आपराधित मुकदमे दर्ज है पिछले 7 साल से लौरेंस जेल में ही है और ऐसा कहा जाता है कि तिहाड जेल में रहने के बावजूद वो बड़ी आसानी से अपना गैंग चला रहा है अगे उसके गैंग में 700 से जादा शूटर शामिल है देविंदर बंबीहा गैंग एक वक्त ऐसा था जब देविंदर बंबीहा गैंग का नाम सुनते ही दूसरे गैंग्स्टर का पश्यमे उत्रप्रदेश का कुख्याद गैंग्सिर बदन सिंग बंदो पर यूपी पुलिस ने धाई लाक और देली पुलिस ने पचास हजार रुपय का अएनाम रखा है साथ भाईयों में से सबसे चोटे बदन सिंग बदो ने ट्रांस्पोर्ट के कारुबार में कदम इसी दौरान उसके संबंध कई बदमाशों से हो गए बताया जाता है कि उसने साल 1988 में अपरात की दुनिया में कदम रखा बदन सिंग बदो ने साल 1996 में एक वकील की हत्या की इस मामले में कोट ने उस उम्रिकाइद की सदा सुनाई थी 29 मार्च 2019 को जब उसे गाजयाबाद पेशी पढ़ लाया गया तब वापसी के दौरान मेरट में उसने पुलिस कर्मियों को रुपए और पार्टी का लालश दिया इसके बाद वो एक होटल गए जहां पुलिस कर्मियों को उसने शराब पिलाई और फिर फरार हो गया तब स पिरौती के लिए बदनाम इस गैंग के खूब चर्चे हैं इस गैंग का सरगना रंजीत सोवेवाल साल 2015 में मारा गया था इसके बाद उसका भाई गुरबक्ष इस गैंग को चला रहा है गुरबक्ष भी साल 2017 में पकड़ा गया लेकिन आज भी वो जेल से अपने गैंग को ऑपरेट करता है जग्गो भगवान फुरिया गैंग पंजाब में ये गैंग सबसे ज्यादा अक्टिव है किड्नापिंग वसूली हाइवे रॉबरी जैसी वारदात को ये अन्जाम दिता है इस गैंग का मुख्या जग्गो है उसे साल 2015 में पुलिस ने गिरफतार किया थ इसका मुख्या विक्की गॉन्डर है जिसने पंजाब के नामचीन गैंगस्टर सुख्भा को पुलिस हिरासत में दिन दहाडे मार डाला था इसके बाद हत्यारों ने पुलिस के सामने डांस किया इसी गैंग पर बदला लेने का एलान भी किया है